हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करेंगे कैसे हम naukri dot com, Indeed dot com, बहुत सारे जॉब पोर्टल्स हैं, उस तरह की वेबसाइट बना सकते हैं, बट विथ लेटेस्ट AI का तड़का। कैसे उसमें AI को हम इंटीग्रेट कर सकते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी कर सकते हैं। तो शुरू करें, चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए हमें जो स्क्रिप्ट चाहिए उसका नाम है जॉबी, ठीक है, जो कि job board मार्केट प्लेस है, AI पावर्ड सेस बेस्ड, मतलब सॉफ्टवेयर सर्विस, मतलब आपको जो चाहिए सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी स्क्रिप्ट है, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, ठीक है। तो वंस आपके पास ये स्क्रिप्ट हो, देन आपको अपनी HOSTING पे आ जाना है। तो मैं आपको HOSTING रिकमेंड करूँगा, HOSTING को आप यूज़ कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है स्क्रिप्ट और HOSTING दोनों का। तो फाइल मैनेजर में आना, आना आ जाने के बाद डेमो में जाइए। जो डेमो एक्चुअली बेसिकली मेरा सब डोमेन मैंने बनाया उसका फोल्डर है, ठीक है। आपके केस में जो भी आपका पब्लिक एच टी एम एल या कोई सब डोमेन है, आप उसमें जाइए, जो भी आपका डोमेन है उसमें अपनी फाइल्स को अपलोड कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे अपनी फाइल्स अपलोड कर रहा हूँ। जब तक फाइल्स अपलोड हो रही है तब तक हम क्या करेंगे, तब तक डाटाबेस में जाएंगे, मैनेजमेंट में जाएंगे और एक डाटाबेस बना लेंगे। सक्सेसफुली हमारा डाटाबेस यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, उसे हम कॉपी कर लेंगे। तब तक हमारी फाइल्स कुछ सेकंड की फाइल्स आ गई जो अपलोड हो जाएंगी। तो जैसे कि हमारी फाइल्स अपलोड हो गई हैं, तो मैंने एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका फोल्डर नेम है वो यहाँ पे डालेंगे एंड एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। हमारी फाइलें यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो हम यहाँ पे इसको अपनी जो भी हमारा सब डोमेन है उसे मेंशन करेंगे। इंस्टॉलेशन विंडो खुल जाएगी, नेक्स्ट पे देन यहाँ पे हमारा जो भी नाम है वो डालेंगे। तो हम जॉबी के साथ ही जा रहे हैं, अच्छा नाम मुझे लगा वैसे भी। डाटाबेस यहाँ पे डालते हैं, डाटाबेस का यूज़र नेम डालते हैं, जो भी आपका पासवर्ड है आप वो डालेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे आप सबमिट नेक्स्ट पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमारी जो वेबसाइट है वो सेटअप हो चुकी है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे अलग-अलग होम पेज आपको मिल जाएंगे, डिज़ाइंस आपको मिल जाएंगी। तो ये नहीं आपको एक ही स्टाइल में चूज़ करना है, जो भी पैटर्न आपको सही लगे, जो भी स्टाइल आपको सही लगे, जैसे ये काफ़ी थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है तो आप उस पैटर्न को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, जो भी आपको चेंजेस करने हैं। जैसे हम फ्रंट पे जाते हैं तो ये है हमें, जैसे हमें कॉन्टैक्ट पेज पे कुछ चेंजेस करने हैं तो ये सब आप इजीली चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हम लॉगिन्स में जाएंगे, ठीक है। लॉगिन्स पे जाने के बाद जो हमारे क्रेडेंशियल्स थे जो हमने कॉपी करे थे उनको हम यहाँ पे डाल देंगे एंड हम लॉगिन करेंगे।
ठीक है, तो यहाँ पे हमने लॉगिन कर लिया है डिफ़ॉल्ट क्रेडेंशियल्स के साथ। अब हम एक लाइन से सभी चीज़ों को वर्क करते चलेंगे। अगर बाकी आपको सेटिंग्स पे बात करनी है तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो भी ऑर्डर्स आएंगे, जैसे कि हम जो जैसे मैंने सेस बेस है तो आप मल्टीपल लोग अपने अकाउंट्स बना सकते हैं, तो वो यहाँ पे जो भी ऑर्डर्स आएंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई करेंसी चेंज करनी है, जैसे मैं I N R में चेंज करना है, रुपीज़ सिंबल लगाना है, तो हमें कुछ नहीं करना है, रुपीज़ का सिंबल यहाँ से सर्च कर लेना है और अपनी करेंसी को चेंज कर पाएंगे। नॉट ओनली दैट, ठीक है, हमें कोई टैक्सेशन लगाना है तो उस पर तो हम वो भी टैक्सेशन भी लगा सकते हैं, तो अभी हमें लगाना नहीं है, बात कर रहे हैं हम लोग। अब क्रेडिट लॉक्स क्या है, जैसे कि इसमें हमें AI के काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे, उनको यूज़ करने के लिए आप क्रेडिट यहाँ पे डाल सकते हैं कि आपको इतने क्रेडिट्स आपको लेने पड़ेंगे, तो इससे आपकी एक एक्स्ट्रा इनकम हो जाएगी। तो आप यहाँ पे फीस चार्ज कर सकते हैं कि एक क्रेडिट कितने रुपए का है, तो यहाँ पे एक रुपये का ए, मतलब एक दो आप अपने रुपीज़ में कर लेते तो एक रुपये का एक क्रेडिट हो गया। Same goes with word credit हो गए, तो आप उनको यूज़ करने के लिए अपना अमाउंट यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जो भी सब्सक्रिप्शंस होंगे उनके प्लान्स होंगे, ठीक है, बेसिक प्लान हो गया, जैसे कि इंटरप्राइज प्लान हो गया कि आप बेसिक प्लान लेंगे तो 20 जॉब पोस्ट कर पाएंगे, 5-15 फीचर्ड होंगी, लाइव जॉब होगी जो, जो कि 120 दिनों की होगी, AI क्रेडिट्स मिलेंगे आपको, हज़ार AI क्रेडिट्स मिलेंगे। तो ऐसे कोई प्लान बनाना है तो आप यहाँ से जाके बाय डिफ़ॉल्ट सब कुछ यहाँ पे आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। किसी प्लान को आपको ट्रायल के लिए देना है तो आप इस तरह से ट्रायल भी दे सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जिन लोगों ने ये प्लान ख़रीदा है, मैं बेसिकली यहाँ सब्सक्राइब किया है, यहाँ पे जब तो प्लान बन के सब्सक्रिप्शन किया, वो सारे यहाँ पे आपको कंपनियाँ दिखेंगी, ठीक है। हाँ, यहाँ पे आपके कैंडिडेट्स आ गए, यहाँ पे उनके कंपनी का जो भी आप फीडबैक रिव्यू देंगे वो। अब यहाँ पे पेमेंट गेटवे बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारे पेमेंट गेटवे है, पर अगर आपको मैनुअल की पेमेंट गेटवे बनाना है तो हम लोग मैनुअल पर क्लिक करके बैंक, ठीक है, करेंसी डाल दिया, जो भी आपको ट्रांजेक्शन अमाउंट मिनिमम कितना होना चाहिए, मैक्सिमम कितना होना चाहिए, गेटवे चार्ज क्या है, पेमेंट इंस्ट्रक्शन, जो भी आपकी बैंक डिटेल्स आप यहाँ पर डाल देंगे, एक्टिव कर देंगे तो आपका पेमेंट गेटवे एक्टिवेट हो गया है, ठीक है। और ये वाला जैसे एक्टिवेट है तो उसमें ये आपका ट्रायल सैंडबॉक्स एक्टिवेटेड है, तो मतलब आप कोई भी पेमेंट गेटवे को एक्टिवेट कर सकते हैं। वेल नोन सभी गेटवे जो भी हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, रेजर पे हो गया, पेपाल हो गया, तो मतलब आप इंडियन पेमेंट भी ले सकते हैं। AI टेम्पलेट्स में अब आपको रिज्यूम अपडेट करना है तो आप चैट जीपीटी यूज़ करते हैं, लिंक्डइन क्रिएट करना है तो आप अपने हिसाब से अपना प्रॉम्प्ट बना लेंगे, ठीक है। उसको प्रॉम्प्ट बनाने के बाद यहाँ पे आप एंड पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका जॉब का टाइटल है, सपोज रिज्यूम बिल्डर, ठीक है, रिज्यूम का जो भी उसका डिस्क्रिप्शन है, किससे हुआ क्या, आइकन वगैरह आपने अपलोड किया, ठीक है। यहाँ पे डिसाइड किया कौन सा चैट जीपीटी आपको यूज़ करना है, 3.5 यूज़ करना है, 4.0 यूज़ करना है, ठीक है। अगर आप इमेज जनरेट कर रहे हैं तो हाँ, तो वो सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। एंड अपना जो भी प्रॉम्प्ट है वो यहाँ पे डाल देंगे, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी आपका रिजल्ट है वो यहाँ पे जो, जो भी यूज़र होगा उसको वहाँ पे दिखने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी जो भी यूज़ हुआ था AI जनरेट यूज़ होते हैं तो उसकी जो भी लॉग्स फाइल है वो बेसिकली आपको यहाँ पे दिख जाता है, ठीक है। यहाँ पे आ गया लैंग्वेज आ गया कि कौन कौन से लैंग्वेज में आप AI को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आएगा, अभी इन सभी ऑप्शन को ज़्यादा यूज़ करेंगे। जॉब्स जो भी, जो भी कंपनी रजिस्टर्ड हुई थी उन्होंने यहाँ पे डाली, वो आपको जॉब्स यहाँ पे दिखेंगी।
अब ये इंपॉर्टेंट फीचर है जॉब्स की कैटेगरीज। तो यहाँ पे जो भी देख रहे हैं सब आईटी जॉब्स है। तो डिपेंड करता है कि आप यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह का website बना रहे हैं और किस तरह की नीच की website बना रहे हैं। अगर सपोज़ आप बना रहे हैं कि जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी मार्केटिंग जॉब्स होंगी तो आप उस तरह का बना सकते हैं, या आप सभी तरह के, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जॉब की जो कैटेगरीज है उनको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे स्किल सेट आ गया। ऑफकोर्स यहाँ पे जो स्किल सेट है वो बेसिक है, आईटी वाले हैं, ठीक है। अब सेल्स में चाहिए हाँ, तो आप उस तरह के आप अपने स्किल सेट्स बढ़ाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो वो ऑप्शंस आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस करने हैं। यहाँ पे क्वालिफिकेशंस आ गई जो आप देंगे, तो यहाँ पे कुछ डिग्री हम डाल देते हैं, जैसे कि बी सी ए हमने डाल दिया, जिसमें जी पी ए कितने परसेंटेज से आपने पास किया, ये सब वगैरह यहाँ पे हम डाल देते हैं। यहाँ पे एक्सपर्ट लेवल, तो बिगनर, इंटीमेट वगैरह पहले से आया हुआ है, अगर और कुछ आपको ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैसेज रिक्वेस्ट कोई चाहती है तो वो आपको यहाँ पे यूज़र लॉग्स में आपको कन्वर्सेशन यहाँ पे दिख जाएगी। अब यहाँ पे आता है कि जो अपने website में ब्लॉग का ऑप्शन है उसमें आपको कुछ अपडेट करना है, तो ये रहा हमारा ब्लॉग का ऑप्शन, ठीक है। तो उसमें आपको कुछ अपडेट करना है तो आप यहाँ से जो भी ब्लॉग्स हैं, देखिए यहाँ पे दिख रहा है हमारा ब्लॉग्स, तो उसमें आपको कोई चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। नया कुछ ब्लॉग अपलोड करना है तो अपलोड कर सकते हैं। एक डेमो ब्लॉग कर देते हैं हम लोग, डेमो हमने यहाँ पर डाला। प्रीव्यू इमेज के लिए कोई भी इमेज हम यहाँ पे जाने के बाद ये भी कोई भी एक प्रीव्यू इमेज हमने देख सकते हैं, हमने हमारा जो हमने आर्टिकल अपलोड किया था वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो अब हम वापस आते हैं, यहाँ पे एफ ए क्यूज़ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको एफ ए क्यूज़ एडिट करना है, टेस्टिमोनियल, बेसिकली फ्रंट website पे जो भी कुछ है आप सब कुछ यहाँ से एडिट कर सकते हैं। About अस हो गया, सबको आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो जो भी आपको चेंजेस करने हैं वो आप इजीली यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। अब अब मेन्यू पेजेस में सपोज जब हम मेन्यू पे जाते हैं तो बहुत सारे हमारे ऑप्शंस मिल रहे हैं कि मल्टीपल होम पेजेस है। अब हमें हर किसी को इतने सारे स्टाइल तो दिखाने नहीं है, तो उनको आपको रिमूव करना है तो वो आप यहाँ से सब कुछ अपने अकॉर्डिंग आप चेंजेस कर सकते हैं। अब के वाई सी का ऑप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ये कंपनी में के वाई सी करवाना चाहते हैं नहीं करवाना चाहते हैं, ठीक है, कि जो भी कैंडिडेट अप्लाई करा, जो भी कंपनी है वो जेन्युइन है, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे के वाई सी भी आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, के वाई सी की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसी तरह से काफ़ी सारे ऑप्शन है। यहाँ पे थीम्स पे जाएंगे तो थीम्स पे भी आपको काफ़ी सारी थीम्स आपको मिल जाती हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको काफ़ी सारी यहाँ पे थीम्स भी आपको मिल गई, जो भी आपको एक्टिवेट करनी है वो आप यहाँ पे एक्टिवेट डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि अब हमें सपोज के जॉब के लिए पहले कंपनी में आनी है और एक हमको एक अपना कैंडिडेट बनाना है, तो कैसे ये हम लोग सब करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसको एक न्यू टैब में, न्यू टैब में होने के बाद रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें एम्प्लॉयर पे जाएंगे, हम लोग अपना जो भी कंपनी का नाम है वो देंगे, ठीक। तो हम अपने फेवरेट नाम के साथ चलेंगे, ठीक है। तो हमने अपना डेमो अकाउंट बनाया।
ठीक है, अब यहाँ पे आपकी कंपनी कब स्टेबल हुई, स्टेब्लिश हुई थी, आपने वो डिसाइड किया। कंपनी का इंट्रो, तो हम यहाँ पे एक नाम कॉपी कर लेते हैं जिसको हम बार बार यूज़ करेंगे। तो हमने यहाँ पे डाला कि हमारे पंद्रह साल की कंपनी है, कंपनी है। अब यहाँ पे आप वहाँ पे सेटिंग्स में जाके अपनी कंट्री वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हैं। ठीक है, कहाँ पे क्या है, ठीक है, आपने वो डाला। यहाँ पे आपको इमेज अपलोड करनी है, तो हम एक ही इमेज को दो तीन बार हमारे पास अलग अलग पड़ी है तो हम इन्हीं को अपलोड कर देते हैं। ठीक है, और हमने अपनी इंडस्ट्री सेलेक्ट करी कि हम कंटेंट राइटर कंपनी में एस ई ओ राइटर हमारी कंपनी का है। ठीक है, तो हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया। यहाँ पे बिजनेस डिस्क्रिप्शन डाला हमने अपना जो भी है, लाइसेंस नंबर डाला, ठीक है, वेबसाइट की यूआरएल डाली, तो यूआरएल हम इसी को कॉपी करके यहाँ पे डाल देते हैं। ठीक है, कॉन्टैक्ट पर्सन का नेम, हाँ कॉन्टैक्ट पर्सन की डेजिग्नेशन, कॉन्टैक्ट पर्सन का ईमेल एड्रेस डाला हमने यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ पे हमने नंबर डाला। ठीक है, अगर आपको यूआरएल वगैरह डालनी है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं अपनी। ठीक है, सबमिट कर दिया। बेसिकली यहाँ पे आप जेन्युइन इन्फॉर्मेशन डालेंगे। मैं यहाँ पे डेमो के लिए सेटअप कर रहा हूँ वेबसाइट, तो मैंने डेमो इन्फॉर्मेशन डाली है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हमारा पूरा अकाउंट आ गया, पर क्या लिखा है, you have not purchase any plan yet. ठीक है, तो अब हमें को क्या करना है कि हमको यहाँ पे अपनी डिटेल्स डालनी है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए आई टेम्पलेट्स भी आ गई हमारे पास जो हम यूज़ कर सकते हैं, पर उसके लिए हमें प्लान परचेज करना है, तो हम एक बेसिक प्लान को परचेज कर लेते हैं। यहाँ पे गए, पेमेंट गेटवे का ऑप्शन आया, जो भी पेमेंट गेटवे होगा आपका उसका ऑप्शन आ जाएगा। पे नाउ पे क्लिक किया तो यहाँ पे हमारे पास डिटेल्स है, तो इनको हम डाल देते हैं। ये डेमो डिटेल्स है, ठीक है, जैसे यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। ठीक है, हमने कोई भी यहाँ पे डेमो नाम डाला, ठीक है, एक्सपायरी डेट डाली हमने, और हमने अपना सीवी भी डाला। तो इसके बाद हमारे पास ऑप्शन आएगा कि हमको इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करना है, फेल्ड करना है, जो भी करना है। तो इसे जैसे टेस्ट प्रोफाइल आपके केस में आप इसे रियल में सेटअप करेंगे तो रियल पेमेंट हो जाएगा, और कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपका जो पेमेंट है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। देखिए तो हमने यहाँ पे मेंबरशिप हमने ले ली है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमारे पास सभी ऑप्शंस खुल जाएंगे। अगर हमें AI का ऑप्शन यूज़ करना है या कुछ करना है, तो मैंने यहाँ पे आपको अभी एक चीज़ नहीं बताई है कि AI को इंडिकेट कैसे करेंगे। ठीक है, तो उसको भी हम बात करते हैं उस बारे में भी। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्रेडिट्स मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा। अगर आपको कुछ बाई करना है क्रेडिट्स तो आप वो भी यहाँ से एक देखिए एक रुपये का एक क्रेडिट आ गया, रुपये में हमने किया था करेंसी तो हमारा आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे चीज़ों को सेटअप कर पाएंगे। पर हमें हमें जॉब सबमिट करनी है, उसके बाद हम बात करेंगे कैसे आ, हम AI वाला ऑप्शन को और अनेबल करेंगे। तो हमने कंटेंट राइटर जॉब डाला, एसईओ राइटर जॉब डाला, फुल टाइम जॉब डाला, जॉब का डिस्क्रिप्शन डाला, ठीक है, ओवरव्यू डाला, सैलरी डाली कि हम ठीक है, हमने ई कॉमर्स में एक्सपर्टी और फ्रेशर जो भी ऑप्शन थे हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। ठीक है, ये रिमोट जॉब है। ठीक है, और हमें ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन और हमें एक डेडलाइन देनी पड़ेगी कब तक उसमें लोग अप्लाई कर सकते हैं। हमारी जॉब यहाँ से जा चुकी है पर ये भी पेंडिंग है। ठीक है, तो हमें वापस से डैशबोर्ड पे जाना होगा, इसे बंद कर देंगे। जब भी कोई अप्लाई करेगा तो जो भी कैंडिडेट होंगे वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, जॉब एप्लीकेंट्स। ठीक है, पर इसको हम चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं क्योंकि हमें मल्टीपल अकाउंट लॉगिन करने होंगे, इसलिए मैं इसको यहाँ से लॉग आउट कर दूंगा। नीचे हमारे पास लॉग आउट का ऑप्शन है। ठीक है, यहाँ पर देखिए के वाई सी वेरिफिकेशन का भी ऑप्शन है कि आप वेरीफाई कर सकते हैं। ठीक है, अब हम पहले बैक चलते हैं, फिर हम लोग बात करते हैं। ठीक है, यहाँ पे आ गए हम लोग। ठीक है, यहाँ हम डेवलपर सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ से जो भी अपना आपका टाइटल वगैरह ये ये ऑप्शन मैं आपको बता नहीं पाया था। यहाँ पे ओपन AI में जाएंगे, यहाँ पे आपको ओपन AI की की डालनी है जिससे चैट जीपीटी यूज़ होगा। चैट कैसे जाएंगे तो आप इस तरह से अपनी चैट जीपीटी में आएंगे, यहाँ पे अपना अकाउंट अटैच करेंगे और क्रिएट ए की पे क्लिक करेंगे और अपनी एपीआई की को जनरेट करने के बाद आपको पेमेंट लगेगा। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पे डाल देंगे तो आपका जो AI का ऑप्शन है वो अनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन सेटिंग्स आ गई, आपको के वाई सी अनेबल करनी है, डिसेबल करनी है, तो हमने अभी डिसेबल कर रखी है। अगर हमने अनेबल कर रखी होती तो हमारे पहले के वाई सी होती। ठीक है, वो सभी ये क्वेश्चन जो भी हमारे हैं वो सभी जो भी क्वेश्चन है एन आई डी कार्ड वगैरह वो पूछा जाता है। ठीक है, तो टोटल यूज़र कितने हैं, ये सारी चीज़ें। अभी हमने क्या किया, एक जॉब डाली है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जॉब्स पे जाएंगे। देखिए यहाँ पे देखिए आ गया demo Singh S writer job, तो इसे हम क्या करेंगे, एडिट करेंगे एंड अप्रूव कर देंगे। ठीक है, तो हमारी जॉब यहाँ से अप्रूव हो चुकी है। देखिए हमारी जॉब अप्रूव्ड हुई है या नहीं हुई है, तो देख सकते हैं अप्रूव हो गई, एक्टिव हो गई। तो अभी हमें इसे लॉग आउट करना होगा क्योंकि हमें दूसरा यूज़र को लॉगिन करना है। ठीक है, तो हम रजिस्टर पर जाएंगे, कैंडिडेट पर जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे अब रोहित से हम लॉगिन करेंगे, एक अकाउंट बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ अपने बारे में डालना है तो हम वही वही सब डाल देंगे। हमने सेलेक्ट किया अपना डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डालनी है, तो हमने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दी। ठीक है, हमने यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल दिया अपना, जो भी आपको प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करनी है आप वो सिलेक्ट करेंगे, जो भी कंट्री के आप वो सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, जो भी आपके स्किल सेट है आपने वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया।
आपने डिग्री कहाँ से देखिए, हमने इंस्टीट्यूट डाला था डिग्री, तो यहाँ पे आ गया, जितनी आप डालेंगे वो सब यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिख दिया हम करंटली स्टडिंग, जो भी इंस्टीट्यूट का आपका नाम है वो यहाँ पे डालेंगे, ईयर डालेंगे, ठीक है। तो हम डाल दें 2019 से, आपका 4 साल का बी नहीं होता है, पर जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए अपना जो भी आपका सीवी अपलोड करेंगे। यहाँ पे देखिए आपको AI का ऑप्शन आ जाएगा, अगर आपको यूज़ करना है तो आप जिस पे भी क्लिक करेंगे, हाँ, अपनी इन्फॉर्मेशन डालेंगे। अगर हमारी राइट हमने की डाली होती तो हम इसको यूज़ कर पाते हैं, जो हमने भी डाली नहीं है, ठीक है। देन हम लोग जॉब्स पे जा, जो हमें जो कोई भी अगर अप्लाई किया होगा हमें यहाँ पे दिख जाएगा। हाँ, जॉब अलर्ट्स पे जाएंगे तो हमें पे जॉब यहाँ पे दिख रही है, हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर हमें website पे क्लिक करेंगे तो हमें जॉब का जो भी डिस्क्रिप्शन था सब दिखा, हमें लगा अच्छा जॉब है अप्लाई करना है, अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई जाएगा। जो भी कैंडिडेट और जो भी हमारा कंपनी थी उसको भी हमारी जॉब पे जो हमने अप्लाई किया दिखने लगेगा। देन वो इंटरव्यू लेना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं वो प्रोसेस होगी। तो इस तरह से आप एक job portal सेटअप कर सकते हैं with AI and SaaS option. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी यूज़फुल लगा होगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगा है तो लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।